हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे। मैं विक्की मिश्रा स्वागत करती हूँ आपको अपने YouTube channel northern yummy fresh में। फ्रेंड्स, आज मैंने बनाया है पालक की सब्ज़ी, जो कि बहुत ही यमी और टेस्टी सा बन के रेडी हुआ है। बिल्कुल ट्रेडिशनल तरीके से बनाया है मैंने। आप देख सकते हो कितना सुंदर ये दिख रहा है और खाने में बिल्कुल मतलब बहुत ही यमी, बहुत ही टेस्टी बना है। आप देखिए कितना यमी दिख रहा है। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं और बनाना भी बहुत ही ईजी है। इसके लिए मैंने लिया है यहाँ पे पालक। पालक को मैंने ये साफ़ करके धो के और अच्छे से काट लिया है बारीक बारीक और इसको ना मैंने छन्नी में रख दिया था ताकि इसका जो भी एक्स्ट्रा पानी है ना वो निकल जाए। नहीं तो इसमें ना जैसे पालक को अच्छे से पानी निकाल के ही लीजिएगा तभी बहुत अच्छा बनेगा, नहीं तो इसमें ज़्यादा बेसन लगेगा और फिर ये अच्छा नहीं बन पाएगा। यहाँ पे मैंने डाल दिया है बेसन। बेसन आपके पास जितना ज़्यादा पालक है ना उस हिसाब से लीजिए। मैंने यहाँ पे लिया है चार चम्मच बेसन और उसके बाद फिर मैं इसमें डाल दूँगी कुछ मसाले जैसे लाल मिर्च पाउडर, थोड़ी सी अजवाइन, थोड़ा सा हल्दी पाउडर और उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी जीरा धनिया और काली मिर्च का पाउडर। नमक भी मैंने इसमें डाल दिया है, थोड़ा सा नमक डालेंगे हम इसमें और इन सारी चीज़ों को डाल के और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मतलब एक डो के फॉर्म में इसे कर लेंगे, एक डो जैसा तैयार कर लेंगे हम इसे। ये देखिए कितना अच्छे से मैंने इसे तैयार कर लिया है और इसे ना मैं क्या करूँगी कि थोड़ा सा लंबा लंबा सा एक शेप दे के और इसको बना लूँगी, ऐसे थोड़ा सा लंबा लंबा बना लूँगी और बनाने के बाद मैं इसे पानी, उबलते पानी में इसको डाल दूँगी और डाल के और थोड़ा देर खौला लेंगे ना तो ये अंदर से पूरा पक जाएगा और बहुत ही अच्छे से ये बन के एक डंडे जैसे मतलब स्टिक जैसे हो जाएगा, रेडी हो जाएगा और फिर हम इसको कट करके और सब्ज़ी बनाएँगे। बहुत ही यम्मी सब्ज़ी बनती है। आप भी एक बार ज़रूर से इसको ट्राई करिएगा फ्रेंड्स और टेस्टी भी बहुत लगता है। हमारे बिहार के ना ट्रेडिशनल तरीके से मैंने इसे बनाया है तो आप भी एक बार ज़रूर से ट्राई करिएगा। हमारे घर पे ना वैसे पालक ख़रीद के नहीं आता था, खेतों में फरता था और मतलब ताज़े ताज़े से पालक तोड़ के लाते थे और इसको ऐसे बनाते थे, बहुत ही यम्मी बनता था। मैं हमेशा से देखती थी कि मेरी दादी या फिर मेरी मम्मी ये सारे लोग बनाते थे तो मैं उसी रेसिपी को आज आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। यहाँ पे पानी मेरा खौलने लगा था तो फिर मैंने इसमें डाल दिया है ये जो हमने डंडी बना के रखी थी उसको और इसको खौला लेते हैं। दस पंद्रह मिनट इसे खौलाएँगे तो ये बहुत ही अच्छे से अंदर तक पक जाता है और उसके बाद जब हम तेल में फ्राई करते हैं ना तो इसमें तेल बहुत कम लगता है, बहुत ही कम तेल लगता है और बहुत ही अच्छा बनता है, बहुत टेस्टी भी लगता है। यहाँ पे मैंने ग्रेवी के लिए लिया है सरसों, लहसुन, सरसों बहुत कम मात्रा में लिया है मैंने और एक लहसुन का जो गांठ होता है ना वो लिया है और यहाँ पे मैंने डाल दिया है टमाटर। टमाटर भी ना वो जो देसी वाले टमाटर आते हैं ना वो वाला लिया है जो थोड़ा खट्टा खट्टा सा लगता है और इसको ना अच्छे से हम पीस लेंगे, बारीक से पेस्ट बना लेंगे और जब तक ये हो गया था तो मैंने इसको भी निकाल के रख दिया है। अब ये गर्म है इसलिए थोड़ा सा कटने में दिक्कत हो रहा है, जब थोड़ा थोड़ा ठंडा हो जाएगा ना तो इसको बहुत ही अच्छे से हम काट लेंगे। और ये देखिए कैसे मैंने कट करके रख लिया, एकदम मछली के पीसेस जैसा ये हुआ है कट करके।
और यहाँ पे ले लिया मैंने थोड़ा सा चावल का आटा और इसको ना एकदम पानी के जैसे घोल बना लूँगी मैं। जैसे हम कटलेट बनाते हैं और उसका घोल तैयार करते हैं ना, बिल्कुल वैसा ही इसका घोल तैयार कर लेंगे। जैसे दूध जैसा जैसा दूध होता है ना, बिल्कुल वैसा एकदम पतला सा। इसको तैयार करके और इसमें हम डालेंगे ना अपने जो बेसन के जो हमने पीसेस कट करके रखा है उसको, और जब फ्राई करेंगे डाल के ना तो बिल्कुल भी वो टूटेगा नहीं और बहुत ही अच्छे से फ्राई हो जाएगा। ऐसे में थोड़ा टूटने का डर रहता है, लेकिन इसमें डाल के करेंगे तो बिल्कुल भी नहीं टूटेगा। और ये देखिए बिल्कुल पानी जैसा ये जो है वो तैयार हुआ है, बिल्कुल पानी जैसा। और इसको हम इसमें डाल के और फ्राई कर लेंगे। और और इसे हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे मतलब बहुत ही अच्छे से मीडियम फ्लेम करके। वैसे तो ये अंदर तक पका हुआ है, बट फिर भी हम मीडियम फ्लेम करके इसे फ्राई करेंगे ना तो बहुत ही अच्छा रहेगा मतलब अंदर तक बहुत ही अच्छे से क्रिस्पी हो जाएगा और टेस्टी भी लगेगा। इन सारे जितने भी हमारे जो पीसेस बन के रेडी हुए थे उन सबको एक एक करके डालेंगे और डाल के हम इसे फ्राई कर लेंगे। फ्रेंड्स, आप लोगों से मेरी ना एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप लोग जो भी मेरे वीडियो को देख रहे हैं और यहाँ तक आप देखते हुए आ गए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि क्या होता है ना, हम भी बहुत उम्मीद के साथ वीडियो डालते हैं, बनाते हैं, हमें मेहनत भी लगती है। ये आपको दस मिनट का वीडियो दिख रहा है, लेकिन इसको बनाने में हमें कम से कम आधा घंटा लगा है। सब्ज़ी को मतलब बनने में थोड़ा टाइम तो लगता है, आपको भी पता होगा। पालक को तोड़ो, बीनो, धो, इन सारी चीज़ों में। उसके बाद फिर हम वीडियो एडिट करते हैं, फिर अपलोड करते हैं, इसी आशा के साथ कि मतलब <clears throat> हमारे वीडियो लोगों को पसंद आए। तो प्लीज़ आपको अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को लाइक करिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपको मतलब कैसा लगा हमारा वीडियो। अगर कोई कमी हो तो वो भी बताइएगा, हम उसे ज़रूर से दूर करेंगे। <clears throat> अभी ना पता नहीं मुझे खांसी हो गई है, मेरी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं है तो इसलिए मेरा आवाज़ फंस रहा है और <clears throat> मतलब <clears throat> रुक रुक के मतलब आवाज़ निकल रहा है। और ये मेरा फ्राई हो गया था, आप देख सकते हो कितना सुंदर गोल्डन फ्राई हो गया है। अब इसको हम निकाल लेते हैं और उसके बाद फिर चलते हैं हम इसकी ग्रेवी बनाने की तरफ। आप देखिए कितना सुंदर ये बन के रेडी हुआ है, कितना सुंदर सा दिख रहा है ये, बहुत ही यमी सा। और इसको ना आप वैसे भी खाओगे ना तो बहुत यमी लगता है, जैसे चाय के साथ शाम में खाओगे ना बहुत ही टेस्टी लगता है। टमाटो केचप के साथ भी इसे खा सकते हो। यहाँ पे मैंने डाल दिया था तेल, गर्म हो गया था हमारा, मतलब जो भी एक्स्ट्रा तेल था उसको मैंने निकाल दिया था। और उसके बाद इसमें डाल दिया था पचफोड़ना। पचफोड़ना मतलब जिसमें मेथी, अजवाइन, ये सारी चीज़ें रहती है। और यहाँ पे मैंने जो टमाटर, लहसुन और सरसों का पेस्ट बनाया था उसको डाल दिया। अब मैं डाल देती हूँ इसमें कुछ बेसिक मसाले जैसे हल्दी पाउडर, इसमें डाल देंगे हम लाल मिर्च पाउडर, जितना तीखा आप पसंद करते हो उस हिसाब से डालिए। नमक डाल देंगे हम टेस्ट के अकॉर्डिंग, मतलब जितना ग्रेवी है आपके पास उस हिसाब से आप नमक डालिए, जितना मतलब चीज़ें हैं बना रहे हैं आप सब्ज़ी उस हिसाब से। वह थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी मैंने इसमें डाल दिया है और इन सारी चीज़ों को डाल के हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं।
यहाँ पे उसके बाद मैं थोड़ी सी इसमें डाल देती हूँ जीरा, धनिया और काली मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा अमचूर पाउडर मैंने डाला है, बिल्कुल थोड़ा सा मतलब एक चुटकी के हिसाब से मैंने इसमें डाला है अमचूर पाउडर, जिससे कि थोड़ा खट्टा खट्टा सा लगे और यमी भी लगे। यहाँ पे मैंने डाल दिया है कस्तूरी मेथी। इससे ना खुशबू बहुत ही अच्छी आती है सब्ज़ी की और सरसों वाली सब्ज़ी की तो बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। हम बिहारी लोग ना पता नहीं क्यों, लेकिन सरसों की सब्ज़ी बहुत पसंद करते हैं। सरसों वाले मसाले की सब्ज़ी बहुत ही यमी लगता है हमें। और इसे फ्लेम को लो करके और इसको ना हम अच्छे से भून, भूनेंगे मतलब इतना भूनेंगे ना कि इसे साइड साइड से तेल छोड़ने लगे और अच्छी सी खुशबू आने लगे, क्योंकि मसाले जितने अच्छे भूनते हैं ना सब्ज़ी उतनी ही टेस्टी बनती है। अब मसाले हमारे भून गए हैं बहुत अच्छे से। अब मैंने इसमें डाल दिया है पानी और पानी आप थोड़े से ज़्यादा क्वांटिटी में डालें, क्योंकि जो हमारे पकौड़े बन के रेडी हुए हैं ना पालक के, वो इसमें ग्रेवी सोखता है वो, क्योंकि वो बहुत ही क्रिस्पी और सूखा सूखा सा है तो वो ग्रेवी सोखता है तो मतलब बाद में ना जाके सब्ज़ी बहुत सूखी सूखी सी हो जाती है, इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा पानी डालें आप इसमें। और इसको ना पानी को हम अच्छे से थोड़ा खौलने देते हैं। वैसे खौल गया हमारा जो मतलब ग्रेवी था। अब इसमें हम डाल देते हैं जितने पकौड़े बना के रखे थे उसको। और ये देखिए इन सारे चीज़ को डाल के और डालने के बाद इसे बहुत ज़्यादा नहीं खौलाना है, सिर्फ एक मिनट के लिए एक ही इसे छोड़ना है। इसे डालिए और उसके बाद एक मिनट मतलब वेट करिए थोड़ा सा, बस थोड़ा एक उबाल आने तक। और उसके बाद जल्दी से गैस को बंद कर दिए, कर दीजिए। और उसके बाद इसमें धनिया पत्ती या जो भी चीज़ें आपको डालनी है आप उसमें डाल सकते हैं, जैसे धनिया पत्ती या कस्तूरी मेथी। इससे मतलब धनिया पत्ती से क्या होता है, खुशबू अच्छा आता है और थोड़ा देखने में सुंदर लगता है, बट और स्वाद तो चेंज नहीं होता है। मुझे नहीं लगता कि धनिया पत्ती से सब्ज़ी में स्वाद चेंज होता है। यहाँ पे मेरी सब्ज़ी हो गई थी, मैंने फ्लेम को कर दिया है बंद, थोड़ा सा लो कर दिया था। उसके बाद धनिया पत्ती डालने के बाद मैं फ्लेम को कर देती हूँ बंद। और बंद करने के बाद मैं इसे ढक के और दस मिनट के लिए छोड़ दूँगी, पाँच से दस मिनट के लिए, ताकि जितनी भी सब्ज़ी की खुशबू है सारी चीज़ें वो इसमें आ जाए। और ये देखिए कितना यम्मी सा हमारा बन के सब्ज़ी बन के रेडी हुआ है। आप देख सकते हो कितना सुंदर दिख रहा है ये। और जो चीज़ दिखने में अच्छा लगता है वो खाने में भी बहुत ही यम्मी होता है, बहुत टेस्टी होता है। तो आप लोग एक बार ज़रूर से मेरे रेसिपी के साथ सब्ज़ी ट्राई करके देखिएगा, क्योंकि आपने देखा बनाना कितना इजी था, कितने कम चीज़ों में बना है ये। और सरसों की सब्ज़ी है, बिल्कुल मछली वाली स्वाद आएगी, बहुत ही यम्मी लगेगा। मैं इसको निकाल लेती हूँ एक बर्तन में और निकालने के बाद फिर मैं इसमें जो भी मतलब थोड़ा चावल के साथ इसको सर्व करूँगी। बहुत ही yummy लगता है चावल के साथ, तो बहुत ही टेस्टी लगता है। और मेरी तो फेवरेट है चावल, मैं तो जब तक चावल नहीं खाऊँ मेरा पेट भी नहीं भरता। और ये देखिए कितना सुंदर दिख रहा है ना, तो आप भी इसको बनाइए और इन्जॉय करिए। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, कमेंट करके बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा है और फिर मेरी वीडियो में कोई कमी हो वो भी मुझे बताइए। फिर मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।